Hello friends, welcome to all. आज मैं आपको जो वीडियो दिखा रहा हूँ, बात करेंगे Hindustan Unilever के शेयर की, क्योंकि ये शेयर आज की डेट में इंडिया में नंबर थ्री पे है। अब आप कहोगे नंबर वन नंबर टू पे कौन है? सिंपल सी बात, Reliance Industries and TCS, those are at the number one and number two position now. HDFC Bank got replaced by Hindustan Unilever. ये नंबर थ्री नंबर फोर की पोजीशन वाले हैं, आगे पीछे की लड़ाई चलती रहती है। फिलहाल Hindustan UNILEVER ने एचडीएफसी बैंक को नीचे धकेल रखा है, ये नंबर थ्री की पोजीशन पे पड़ा हुआ है। क्योंकि यहाँ पे आपने देखा होगा एचडीएफसी बैंक के शेयर में भी गिरावट आई है, Hindustan UNILEVER भी अच्छा खासा हाई टच करके फिर से गोते लगाता हुआ नीचे पहुंच चुका है। अब बहुत सारे लोग कह रहे होंगे यार शेयर को खरीदते हैं, सस्ता है सस्ता है, लेकिन शेयर को खरीदने से पहले कुछ बातों पे ध्यान कीजिए। बात करेंगे हम टेक्निकल बेसिस पे, फंडामेंटल बेसिस पे इस शेयर के बारे में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बहुत सारी चीजें आप मिस कर रहे हो। आज स्टॉक मार्केट क्लोज है, लेकिन फिर भी निफ्टी का हाल क्या है वो आपको ऑलरेडी अपडेट कर दिया गया है। कल एयरटेल के बारे में बात की थी, वर्क फ्रॉम होम के बारे में, फार्मा का हब बनने जा रहा है इंडिया, उसके बारे में बात की थी। सबसे बड़ा फार्मा शेयर यहाँ पे, सबसे बड़ा नहीं कहूंगा मैं, रिलायंस इंडस्ट्रीज से बड़ा फार्मा शेयर, उसके बारे में बात करी थी, बायोकॉन के बारे में बात करी थी। तो इस तरीके से बहुत सारी वीडियोस आती रहती है जिनको आप मिस कर दोगे अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो। और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले। साथ के साथ technical analysis अगर आपको एंड टू एंड बिल्कुल स्क्रैच से सीखनी है और मार्केट में सस्टेन करना है तो वही technical analysis तो आपको आनी चाहिए। तो जल्दी से ज्वाइन बटन पर क्लिक कीजिए और वहाँ पे एंड टू एंड चीज़ें, प्रैक्टिस, लर्निंग, यही आपको प्रोवाइड कराई जाती है। अब मैं फिलहाल आपको दिखाता हूँ यहाँ पे top companies. Reliance Industries is the first, मैं कहूँगा फर्स्ट कंपनी कौन सी आपकी टॉप पे, रिलायंस इंडस्ट्रीज, जिसका market capitalisation is nine lakh sixty eight thousand crore. TCS second number पे सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड करोड़, लेकिन Hindustan UNILEVER जो है वो साढ़े चार लाख करोड़ के साथ दूसरे नंबर पे मौजूद है, तीसरे नंबर पे मौजूद है। बहुत ही जबरदस्त। अभी एचडीएफसी बैंक थोड़ा नीचे है लेकिन Hindustan UNILEVER ऊपर है। उसके बाद देखिए बहुत तेजी से भारतीय एयरटेल सबको पिछाड़ते हुए फिफ्थ नंबर पे आ चुकी है। अमेजिंग भाई, बहुत ही अच्छी बात है। ये टॉप के दस बारह स्टॉक है जिनको ऐसा कहा जाता है कि हाँ भाई ये pick, top pick, cherry pick, जहाँ पे कम से कम रिस्क के साथ INVESTMENT कही जाती है। और Hindustan UNILEVER तो एक ऐसा शेयर है जो कि एफएमसीजी पर्सनल केयर सेगमेंट में आता है। तो आपको कह रहे वाह, एफएमसीजी मतलब रिसेशन प्रूफ। बट आपने देखा होगा Hindustan UNILEVER तो अभी छब्बीस सौ का हाई बनाने के बाद अभी दो हज़ार के लेवल पर ट्रेड कर रहा है और नाइनटीन हंड्रेड वन के लेवल पे आ गया था जब अभी ब्लॉक डील हुई थी, जब GlaxoSmithKline consumer GSK ने अपना माल बेचा था Hindustan UNILEVER. आपको पता ही होगा लास्ट ईयर जब बात चल रही थी हॉर्लिक्स Hindustan UNILEVER ने खरीद लिया, तो भाई वहां पे वो अपना माल बेच के निकल गए, करोड़ों की डील। लेकिन अब इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, पहले बात करेंगे फंडामेंटल की, फिर बाकी डिटेल बात करेंगे। फंडामेंटल की जब बात आ रही है तो देखिए चार लाख सड़सठ हजार, four lakh sixty seven thousand crore का मार्केट कैपिटलाइजेशन, बड़ा मार्केट कैपिटलाइजेशन। प्राइस देखिए आप, दो हजार का प्राइस। अगर आप देखोगे पी रेशियो सिक्सटी सेवन, भाई वैल्यू सस्ते में नहीं आती, यहाँ पे वैल्यू है सिक्सटी सेवन सिक्सटी एट के पी पे ट्रेड कर रहा है। प्रॉफिट ग्रोथ अमेजिंग मैं कहूँगा, fourteen percent, sales growth seven percent के आसपास, जीरो डेट की कंपनी, नंबर्स अमेजिंग है, कोई कमी नहीं। प्रमोटर की होल्डिंग सिक्सटी टू परसेंट की। प्रॉफिटेबिलिटी के ऊपर जरा ध्यान दें और समझने की कोशिश कीजिए प्रॉफिटेबिलिटी को कि किस तरीके से प्रॉफिट रहा है। स्टार्ट करते हैं रेवेन्यू से। ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ का revenue, growing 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 growing, now it is forty thousand crore. बहुत ही अच्छी बात है, पॉजिटिव बात है। नाउ सी प्रॉफिटेबिलिटी, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड करोड़ का profit, growing growing, now it is around sixty seven hundred crore, amazing. लेकिन एक बात और यहाँ पे ध्यान दूंगा आपके साथ, आपका ये देखिए यहाँ पे अगर आप शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हो तो कौन से बड़े इन्वेस्टर हैं जो Hindustan UNILEVER में इन्वेस्टेड है। बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन होगा मेजर प्रमोटर कौन है। देखिए यूनिलीवर पीएलसी इसका मेजर प्रमोटर है, fifty one point four eight percent की इसकी होल्डिंग है। Unilever UK and CN holding limited two point seven eight percent की होल्डिंग है। इसीलिए यूनिलीवर के ब्रूक बॉन्ड ग्रुप है, Brooke Bond Assam state limited है, तो ये सब की थोड़ा थोड़ा होल्डिंग यहाँ पे है। लेकिन जब बात आती है बड़े शेयर होल्डर की, बड़े शेयर होल्डर यहाँ पे देखेंगे समझेंगे ढेर सारे म्यूचुअल फंड हाउसेज ने खूब सारा पैसा इस पर लगा रखा है। यही बड़े बड़े शेयर होल्डर हैं, देख सकते हो आप ऊपर से लेके नीचे तक आओगे इतने सारे म्यूचुअल फंड हाउसेज ने खरीद के रखा हुआ है Hindustan UNILEVER में माल। देख सकते हो आप हर किसी म्यूचुअल फंड ने जो भी होगा लार्ज कैप सेगमेंट में उसने इसमें माल जरूर खरीद के रखा होगा, किसी ने ज्यादा तो किसी ने कम। आप देख सकते हो ICICI Prudential equity saving fund, इसके पास कितने शेयर्स हैं आपको यकीन नहीं होगा, तीन करोड़ पिचासी लाख शेयर्स हैं। बहुत ही जबरदस्त ये नंबर ऑफ शेयर्स है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए यहाँ पे ये जो कॉलम है ये है आपका नंबर ऑफ शेयर्स का, देख सकते हो आप किस तरीके से कितने शेयर्स यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे हैं। बड़े शेयर में कहूँगा दिसंबर दो हज़ार अठारह के हिसाब से अगर देखा जाए, अभी अगर करंट सिचुएशन में मैं देखूं मार्च ट्वेंटी के हिसाब से भी यहाँ पे डेटा हमारे पास है नहीं, दिसंबर दो हज़ार उन्नीस के हिसाब से डेटा है। तो आप देखिए बहुत सारी कंपनीज ने माल बेचा भी है, किन्होंने खरीदा भी है। देखिए नए नए लोग आते हैं जाते हैं, इस तरीके से सिचुएशन बनती है। लेकिन फिलहाल टेक्निकली Hindustan UNILEVER कहाँ पे स्टैंड करता है जरा ध्यान दीजिए। टेक्निकली अगर मैं बात करूँ तो मैं मंथली से स्टार्ट करूंगा, और मंथली से जब भी मैं स्टार्ट करता हूँ मैं हर किसी इन्वेस्टर को यही राय देता हूँ, let the correction resolve, you will have your time. और आप Hindustan UNILEVER के शेयर में देख सकते हो कि two thousand fifteen, two thousand fifteen से करेक्शन स्टार्ट हुआ था, जनवरी के महीने से करेक्शन बॉटम पॉइंट आया, फिर से हाई बनाया, फिर से करेक्शन दोबारा आया and the correction got resolved in 2017, वो भी मार्च अप्रैल के महीने में। It was around two and half year almost की करेक्शन रहा और कोई लोग थोड़ा गिरावट करके यहाँ पे पैसे इन्वेस्ट करते तो उनका पैसा ब्लॉक होता। But if you have invested the money after breakout, आपने देखा आपने अपने पैसे को यहाँ लेवल पे, तो आपका पैसा का जो टाइम वैल्यू होती है वो भी देखिए आप। उसके बाद आपको छोटे-छोटे एंट्री के मौके मिलते रहे और ये छोटे एंट्री के मौके जो आपको दिखेंगे वो जब आप आओगे, ये छोटी करेक्शन जो दिखेंगे वो छोटे टाइम फ्रेम पे देखोगे तो आपको ये पिक्चर क्लियर होगी। फिलहाल अगर मैं बात करूँ, फिर से एक करेक्शन आई और ये करेक्शन देखिए ये रिजॉल्व हुई, रिजॉल्व होने के बाद क्या जंप आया शेयर में, बढ़िया जंप मैं इसको कहूँगा। ये रिजॉल्यूशन आप देख सकते हो। फिर से एक करेक्शन आई और ये करेक्शन रिजॉल्व हुई और रिजॉल्यूशन ही मैं कहता हूँ कि रिजॉल्यूशन ही इंपॉर्टेंट बात है। देखा आपने जंप आया, लेकिन मार्च के महीने में कुछ अनएक्सपेक्टेड सा हुआ, गिरावट आई और जल्दी से शेयर ऊपर गया और इतना ऊपर चला गया फिर उतना ही नीचे आ गया, मतलब कुछ अनएक्सपेक्टेड सा मूव था और बड़ी ब्लॉक डील यहाँ पे सामने आई देखिए। लेकिन फिलहाल शेयर की कंडीशन क्या है, अब आप खरीदने की सोच रहे हो अगर, तो जरा ध्यान दें इन पॉइंट्स पे। अगर मैं बात करता हूँ मंथली तो आपको पॉजिटिव आपको दिख ही रहा होगा, लेकिन यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अभी वीकली की जो करेक्शन है ना वो रिजॉल्व नहीं हुई है। जब से ये 2600 के लेवल का हाई बनाया, शेयर धीरे धीरे गिरता रहा और पिछले 1 2 3 4 5 6 6 हफ्तों से लगातार गिर रहा है। ऐसा नहीं है कि बॉटम पे आपको, आपको यार नीचे खरीद लेते हैं, लेकिन मुझे लगता है एटलीस्ट कुछ तो पॉजिटिविटी दिखे। इस लो को आप देखिए, इस लो को देखिए, although these are higher lows but you can not say this is higher low till now because this correction is not resolved yet and we need a correction resolve, resolution for entry. और अभी के टाइम पे वो रिजोल्यूशन मुझे नजर आती हुई नजर नहीं आ रही है। मैं एक्सपेक्ट कर रहा था जब ये कैंडल बनी थी फोर्थ मई वाली, और ये बहुत जल्दी 2164 के लेवल को पार करे, बट नहीं पार हुआ। तो फिर ये डाउन साइड आया, डाउन साइड मूव। और अभी की डेट में अगर मैं देखूं तो फिर भी आप देख रहे हो कि स्टॉक में एक हायर लो बनने की एक्सपेक्टेशन है। उम्मीद करेंगे जल्द से जल्द ये पार हो। इससे पहले भी आपने देखा होगा जनरली स्टॉक, आप देख लीजिए जनरली स्टॉक 2017 के आसपास थोड़ा सा डाउन जरूर गया, वीकली पे हमेशा बुलिश स्ट्रेंथ में रहा और इन्हीं रेंज के आसपास ही ये सपोर्ट लेता था 20 और 50 ईएमए के आसपास। डेली में देखते हैं क्या कुछ चल रहा है डेली चार्ट में। अभी देखिए डेली चार्ट की डिटेल आप देख सकते हो। डेली चार्ट में पिछला जो जंप था वो बहुत ही खतरनाक, कहाँ से कहाँ तक गया देखिए, बिल्कुल 1700 के लेवल से यहाँ तक ऑलमोस्ट 2600 के लेवल तक गया। बट अभी की एक्सपेक्टेशन जो हमारी है कि ये जो करेक्शन बना है वो रिजॉल्व हो।
और बट रिजोल्यूशन से पहले मैं डेली पे अभी बियरिश क्रॉस देख पा रहा हूँ, जो कि एक खतरे की घंटी है। ऑल्दो यहाँ पे भी एक खतरे की घंटी बजी थी, जल्द से जल्द ये टर्न हो जाए तो काफ़ी इंपॉर्टेंट। ये जो ट्वेंटी ई एम ए की लाइन है वो अपसाइड को मूव करने लग जाए तो काफ़ी इंपॉर्टेंट। फिलहाल करेक्शन चल रहा है तो ये बात ध्यान दें, अगर आप शेयर खरीदना चाहते हो तो थोड़ा सा करेक्शन आपको रिजॉल्व होता हुआ नजर आए। ऑल्दो मुझे मैं देख पा रहा हूँ, देखिए अभी आवरली की अगर बात करते हैं, ये आवरली टाइम फ्रेम है, आवरली पे आप देखिए हल्का सा स्लिप, स्ट्रॉन्ग, थोड़ा सा यहाँ पे भी स्लिप, स्लिप और स्टॉक डाउन साइड मोमेंटम पूरा का पूरा लोअर लो बनाता हुआ जा रहा है, तो पॉजिटिविटी जरूर होनी चाहिए। और अब बात करते हैं छोटे टाइम फ्रेम की। पंद्रह मिनट में आपका बुलिश क्रॉस बन चुका है, जो कि पॉजिटिव बात है, अच्छी बात है। पाँच मिनट में, पंद्रह मिनट में भी बुलिश क्रॉस आपका बन चुका है, पॉजिटिव बात है, अच्छी बात है। लेकिन INVESTMENT से पहले ये चीज़ आपको आवरली चार्ट पे दिखनी चाहिए, जो कि इंपॉर्टेंट बात है। अगर नहीं दिखती है तो फिर अभी तक स्टॉक पेन की सिचुएशन में ये धीरे धीरे चीज़ें जब यहाँ से रिजॉल्व होती हुई नजर आएंगी, जो पंद्रह मिनट में अभी रिजॉल्व, पाँच मिनट पंद्रह मिनट में रिजॉल्व होती हुई नजर आ रही है, वो आपको इस साइड भी रिजॉल्व होती हुई नजर आनी चाहिए। कहाँ पे? वन आवर में, वन आवर में रिजॉल्व होंगी तभी जाके ये आपको डेली के टाइम फ्रेम में भी रिजॉल्व होती हुई नजर आएंगी। फिलहाल वाइंड अप करता हूँ वीडियो को, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए। और मुझे लगता है कि यहाँ पे जो लेवल्स हैं खरीदारी के वो इक्कीस सौ साठ के ये लेवल के पार ही हैं, उससे पहले अभी थोड़ा सा इंतज़ार करें। और अगर ये नीचे गिरता है तो थोड़ा पेन की सिचुएशन आएगी, बट फिर भी अभी भी अगर आप फिर भी खरीदना चाहते हो तो कम से कम ना के बराबर INVESTMENT करें। ऑल्दो एफ एम सी जी का शेयर है, उम्मीद करूंगा कि जल्दी बाउंस बैक करें, बट हमारा लेवल पार हो हम तो तभी INVESTMENT यहाँ पे करने की सोचेंगे। And thank you, thank you for watching the video.